एक बड़ी पुरानी कहावत है, कहते हैं दूध का जला छाछ भी फूक फूक कर पीता है। ऐसा ही कुछ हाल है। अचानक से जर्मनी भारत के सामने घुटनों पर क्यों आ रहा है और बार बार रिक्वेस्ट कर रहा है हमें फ्रांस की जगह दे दो। और क्या QUAD में सिर्फ चार देश नहीं है बल्कि QUAD प्लस प्लस है, और इस प्लस प्लस में एक प्लस एक्टिव है और दूसरा प्लस एक्टिव होना चाहता है। जानेंगे ये छिपा हुआ देश कौन है जिसे माना जा रहा है QUAD प्लस प्लस का हिस्सा। तो वहीं दूसरी तरफ सबसे बड़ी खबर, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो गया है, चाइना के जिगरी दोस्त ने चाइना के ऊपर एक्शन ले लिया है। और आपको बता दें, अगर ये चीज़ें सच साबित होती हैं तो किसी भी देश के लिए बेहद महत्वपूर्ण होने वाला है ये जांच। जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है। ब्राज़ील का जबरदस्त एक्शन है चाइना के ऊपर। हमेशा की तरह CIS news network के इस एपिसोड में जानने को मिलेगा बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। चाइना की ना ब्राज़ील के साथ एक अच्छी वाली बॉन्डिंग है, अच्छा वाला रिश्ता भी है। इसका सबसे पहला एग्जाम्पल देखिए, ग्लोबल टाइम्स ने एक आर्टिकल लिखा था और इस आर्टिकल में कहा था कि हम ब्राज़ील के साथ वीज़ा की जो सुविधाएं हैं उसको हम बदलने वाले हैं, हम ज़्यादा सहयोग दोनों देशों के बीच में करेंगे ताकि वहाँ के लोग यहाँ आ सके, यहाँ के लोग वहाँ जा सके। ये इसी साल फरवरी महीने की ये खबर है। वहीं दूसरी तरफ इसी ग्लोबल टाइम्स ने एक और आर्टिकल छापा और कहा कि चाइना और ब्राज़ील आपस में संबंधों को और मजबूत कर रहे हैं, एग्रीकल्चर के क्षेत्र में सहयोग बढ़ा रहे हैं और इनके जो व्यापार हैं एनुअल ग्रेन ट्रेड का यानी कि अनाज खरीद का, ये रिकॉर्ड लेवल पर आगे बढ़ गया है। सब कुछ यहाँ पर अच्छा चल रहा था, फिर अचानक से ब्राज़ील को ऐसी कौन सी खबर मिलती है कि ब्राज़ील ने चाइना के ऊपर एक्शन लिया है। जानेंगे, पर उससे पहले ये जान लेते हैं कि जर्मनी आखिरकार क्यों भारत से मान मनोबल कर रहा है। अगर आज़ादी से पहले की बात करें तो स्क्रीन पर देख रहे हैं इस देश जर्मनी को भारत के इसके साथ बहुत अच्छे संबंध थे, लेकिन जब से भारत ने परमाणु परीक्षण करना शुरू किया तब से जर्मनी और भारत के संबंध खट्टे होते चले गए और ये हाल फिलहाल तक भी खट्टे रहे हैं। पर इसी बीच जर्मनी बार-बार संकेत दे रहा है कि हम भारत के साथ मिलकर आगे बढ़ना चाहते हैं, हम भारत के साथ मिलकर काम करना चाहते हैं। The Eurasian times की इस खबर को देख सकते हैं, जर्मनी अगला फ्रांस बनना चाहता है भारत के लिए और भारत के साथ वैसे ही संबंध विकसित करना चाहता है जिस तरीके के संबंध फ्रांस के हैं। मतलब हथियारों के मामले में फ्रांस भारत को अच्छे खासे हथियार बेच रहा है। सिपरी की एक रिपोर्ट ने बताया था कि अभी भी टॉप का खरीदार हथियारों का अगर कोई है तो भारत है। मतलब यहाँ एक बड़ा मार्केट दिख रहा है जर्मनी को और जर्मनी चाहता है कि इस मार्केट के साथ मिलकर चलें। अब इसके लिए जर्मनी ने आज से पहले जो नहीं किया था वो करने को तैयार हो गया है। The print की खबर देखिए, जर्मनी ने कभी भी इतनी बड़ी मिलिट्री डिप्लॉयमेंट भारत के पास करने की नहीं सोची थी, लेकिन अब वो कर रहा है। अब इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि यहाँ हिंद महासागर क्षेत्र में जर्मनी एक्टिव होना चाहता है और भारत के साथ मिलकर डिफेंस के कोऑपरेशन करना चाहता है। न सिर्फ इतना, युद्धाभ्यास भी करना चाहता है। और हाल फिलहाल में कहा जाता है कि जर्मनी और भारत के बीच में बैठकें भी हुई और इस बैठक में इस बात को रखा गया कि इंडो पैसिफिक इलाके में जर्मनी भारत के साथ मिलकर काम करना चाहता है। वैसे आपको बता दें, ये भी जर्मनी करने को तैयार है कि वो कुछ डिफेंस टेक्नोलॉजी को भी साझा करने के लिए तैयार हो रहा है। अब आपके मन में ख्याल आएगा कि आखिर जर्मनी ऐसा क्यों चाह रहा है। जर्मनी के साथ तो किसी के कोई पंगे नहीं है। जहाँ तक बात है रूस Ukraine की, तो यहाँ पर भारत पहले ही कह चुका है कि हम दोनों में से किसी की मदद करने नहीं जा रहे हैं, भारत यहाँ पर न्यूट्रल है। तो फिर जर्मनी इतना ज़्यादा क्यों हड़बड़ा रहा है भारत के साथ समझौते करने को? तो आपको बता दें, भारत के साथ जर्मनी का समझौता ना हो तो बेहतर है, पर जर्मनी क्यों चाह रहा है? जर्मनी ये चीज़ बहुत अच्छे से समझ रहा है कि अर्थव्यवस्था में एक गिरावट देखने को मिल रही है और भारत इकोनॉमी के मामले में उसे पार करते हुए कुछ ही सालों में टॉप थ्री में आने वाला है। और जब टॉप थ्री में भारत आने वाला है तो यहाँ एक बड़ा मार्केट है। अगर इस मार्केट को अभी मैंने कब्जा लिया तो ठीक है, वरना मेरे लिए इस मार्केट में घुसना मुश्किल होने वाला है। दूसरी चीज़ ये है कि जो QUAD बना, इस QUAD के बाद एक प्लस में एक देश रहा जो पर्दे के पीछे रहा, लेकिन यहाँ पर मदद करता रहा। वो देश कौन सा था? वो देश था फ्रांस। फ्रांस ने भारत को वो सारे हथियार दिए या उन हथियारों पर चर्चा चल रही है जो भारत को चाहिए। जर्मनी चाहता है कि QUAD के चार देशों के साथ जिस तरीके से फ्रांस आ रहा है वैसे ही जर्मनी भी आए, ताकि उसके भी हथियार यहाँ पर बिकें। सब कुछ तो ठीक है, जर्मनी के राजदूत ने भी हाल फिलहाल में कुछ इसी तरीके के संदेश दिए हैं। स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख सकते हैं। पर सवाल ये होता है कि जर्मनी है एक नंबर का सुस्त। जर्मनी कोई भी चीज़ ठीक से और समय पर पूरा नहीं करता है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, भारत को चार साल तक के लिए टाल दिया जर्मनी ने। ऐसे में जर्मनी पे भरोसा करके किसी चीज़ की साझेदारी करना बड़ा रिस्की होने वाला है। और ऐसा नहीं है कि जर्मनी सिर्फ भारत के लिए ऐसा कर रहा है, उनके खुद के भी किसी प्रोग्राम के लिए अगर फंड रिलीज होते हैं ना, तो फंड सालों साल पड़े रह जाते हैं। अब जाके उन्हें समझ में आ रहा है कि नहीं जी, हमें अपने डिफेंस को भी ठीक करना है, हथियारों को बेचना है, नहीं तो ये उस फंड का इस्तेमाल सालों तक नहीं करते हैं। तो ऐसे में भारत के लिए दिक्कत होगी अगर भारत जर्मनी के ऊपर निर्भरता ज़्यादा बनाता है तो। अब आने वाले समय में पता चलेगा जर्मनी बदला है कि वैसा ही है, वैसा ही धीमा अगर है तो जर्मनी के साथ किसी भी तरीके का डिफेंस समझौता बड़ी मुश्किल भरा होने वाला है। खैर, अब हिंद महासागर क्षेत्र में अपने सैनिकों की तैनाती करके भारत के साथ आना चाहता है तो ये बहुत अच्छी बात है। तो वहीं जैसा कि हमने आपको बताया कि ब्राज़ील और चाइना के बीच में सब कुछ ठीक-ठाक चल रहा था और ब्राज़ील का व्यापार भी बड़ी तेजी से बढ़ रहा था। ब्राज़ील ने अच्छा खासा इस बार एक्सपोर्ट भी किया और इंपोर्ट भी किया। शुरुआती दौर में जब 2022 का समय था, ब्राज़ील ने मात्र इकसठ बिलियन डॉलर का व्यापार किया था, लेकिन 2023 में ब्राज़ील ने अंठानवे दशमलव आठ बिलियन डॉलर का व्यापार कर लिया, मतलब अच्छा खासा बढ़ोतरी। और ये देखा गया था कि उस समय ब्राज़ील एक्सपोर्ट भी अच्छा कर रहा है, इंपोर्ट भी अच्छा कर रहा है। पर अभी अचानक से एक खबर आई थी जिस खबर ने ज़्यादा परेशान कर दिया। यहाँ पर यह देखने को मिला कि ब्राज़ील ने बढ़े हुए कीमत पर भी स्टील खरीदे चाइना से, जबकि चाइना ने इंपोर्ट ड्यूटी लगा रखी थी। अब इसको लेकर अफरा तफरी मच गई। उनके ही देश की कंपनियों ने यहाँ कहना शुरू कर दिया कि आखिर कौन है जो बड़ी मात्रा में स्टील खरीद रहा है ज़्यादा टैक्स देकर भी। ऐसे में एंटी डंपिंग प्रोब के लिए अब चाइना के ऊपर जांच की टीम बिठा दी है ब्राज़ील ने। और ये बाकी देशों के लिए भी संदेश हो गया है कि बाकी देश भी अब इस चीज़ पर ध्यान दे रहे हैं। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।